मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन को दबाएँ, उसके बाद इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड, मैं Bipin Prasad आपका अपना यूट्यूब चैनल एशियन मैथ्स में स्वागत करता हूं। फ्रेंड, आज का मेरा जो टॉपिक है वह है SIMPLIFICATION यानी सरलीकरण। फ्रेंड, इस वीडियो को पूरा देखिए और जब तक पूरी वीडियो को आप नहीं देखेंगे इसका कंसेप्ट समझ में नहीं आएगा। फ्रेंड, आज का जो प्रॉब्लम है, यदि वन पर पावर थ्री प्लस टू पर पावर थ्री प्लस थ्री पर power three and so on plus five power three का वैल्यू दिया हुआ है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हो तो हमें वैल्यू किसका निकालना है? टू पर पावर थ्री प्लस फोर पर पावर थ्री सिक्स पर पावर थ्री एट पर पावर थ्री प्लस टेन पर पावर थ्री का हमें वैल्यू निकालना है। सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि टू क्यू फोर क्यू रफ में टू क्यू को आप लिख सकते हैं वन मल्टीप्लाई टू पर पावर क्यू और इसको अगेन लिख सकते हैं टू पर पावर क्यू एंड वन पर पावर क्यू। इसी प्रकार फोर पर पावर क्यू को आप लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई टू पर पावर क्यू, इसको अलग अलग आप लिख सकते हैं टू पर पावर थ्री मल्टीप्लाई टू पर पावर थ्री। इसी प्रकार सिक्स क्यू की मैं जब बात करूं तो इसको लिख सकते हैं आप टू पर टू मल्टीप्लाई थ्री यानी सिक्स पर पावर थ्री यानी टू पर पावर थ्री मल्टीप्लाई थ्री पर पावर थ्री, इस फॉर्म में इसको लिख सकते हैं। अगर यह समझ गया होंगे तो अब इसका सोल्यूशन निकालना बहुत ही आसान है। इसको मैं क्या लिखूंगा, यहाँ से यहाँ तक के टर्म को ध्यान से आप देखिए, इसमें टू पर पावर थ्री कॉमन निकालूंगा। देखिए तो टू पर पावर थ्री इसमें भी है, टू पर पावर थ्री कॉमन इसमें भी है, टू पर पावर थ्री इसमें भी है, है ना। तो टू पर पावर थ्री हम कॉमन निकाल लेंगे तो यहाँ पर क्या रह जाएगा, वन पर पावर थ्री, यहाँ पर रह जाएगा वन पर पावर थ्री, यहाँ क्या रह जाएगा टू पर पावर थ्री, यहाँ रह जाएगा थ्री पर पावर थ्री, यहाँ रह जाएगा फोर पर पावर थ्री और यहाँ रह जाएगा फाइव, फाइव पर पावर थ्री। एंड टू पर पावर थ्री का वैल्यू कितना आएगा एट। एंड फ्रेंड यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू दिया हुआ है, देखिए कितना दिया हुआ है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर रख देंगे टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। सो इसका वैल्यू कितना आएगा अट्ठारह सौ। इसका सोल्यूशन हो गया। तो यह बड़ा अच्छा टेक्निक है। बस ध्यान में आपको ये चीज़ रखना होगा कि जब इसमें से टू पर पावर क्यू कॉमन निकालेंगे तो यहाँ वन पर पावर क्यू बचेगा, इसमें भी टू से डिवाइड कीजिएगा तो टू पर पावर थ्री, इसमें टू से डिवाइड कीजिएगा तो थ्री पर पावर थ्री, इसमें टू से डिवाइड कीजिएगा तो फोर पर पावर थ्री, इसमें टू से डिवाइड कीजिएगा तो फाइव पावर थ्री। इसलिए टू पर पावर थ्री कॉमन निकालने के बाद ये टर्म आ जाएगा और यहाँ से यहाँ तक का सोल्यूशन दिया हुआ है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। जब इसको एटीन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो इसका वैल्यू आएगा अठारह सौ। राइट। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, अगर ए इक्वल टू दिया हुआ हो चालीस सौ ग्यारह और बी इक्वल टू थ्री नाइन एट नाइन यानी उनचालीस सौ नवासी हो तो ए बी का वैल्यू क्या होगा? ए को आप लिख सकते हैं फोर थाउजेंड प्लस एलेवन यानी चालीस सौ ग्यारह हो जाएगा। और बी को आप लिख सकते हैं चार हज़ार में अगर ग्यारह को माइनस कीजिएगा तो उनचालीस सौ नवासी आएगा। क्लियर? अब आपको करना क्या है, ए बी का वैल्यू निकालना है। So A B equal to होगा, दोनों को प्रोडक्ट तीनों इसको करवाइए, एलेवन और बी का भी वैल्यू पुट कर दीजिए माइनस एलेवन। यह फार्मूला पर आ गया ए प्लस बी और A minus B. So A plus B A minus B का फार्मूला होता है A square minus B square, यानी चार हज़ार पर पावर टू और माइनस ग्यारह पर पावर टू। जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो फोर को पर पावर टू का वैल्यू सिक्सटीन, यहाँ पर देखिए जीरो काउंट कीजिए कितना है, वन टू थ्री जीरो है, पावर टू है, तो थ्री जीरो को टू से मत दो बार रिपीट कीजिएगा ट्रिपल जीरो को, तो जीरो का वैल्यू कितना बढ़ कर हो जाएगा सिक्स, यानी फोर पर पावर टू सिक्सटीन, यहाँ पर थ्री जीरो है पावर टू है तो थ्री टू जा सिक्स, यानी इस पर हमें जीरो की संख्या कितना होगा one two three four five six. अब माइनस एलेवन के स्क्वायर करेंगे तो आएगा वन ट्वेंटी वन। अब इसमें इसको माइनस कीजिए, so one two three four five six, minus किसको करना है वन ट्वेंटी वन को माइनस कर दीजिए। तो माइनस करने के बाद इसका वैल्यू आएगा नाइन, यहाँ पर आएगा सेवन, यहाँ पर आएगा एट, यहाँ पर nine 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 five and one. So इसका वैल्यू निकल कर आएगा one five nine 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 eight seven nine. इसका सोल्यूशन कंप्लीट। यानी इस टाइप का प्रॉब्लम जब भी हो तो ध्यान में आपको रखना है, इसमें इलेवन ऐड करने से चार हज़ार में ये टर्म आ जाता है और इसमें चार हज़ार में ग्यारह माइनस करने से ये टर्म आ जाता है, और फिर दोनों को प्रोडक्ट करेंगे तो A plus B A minus B के फार्मूला लगाकर इसको सॉल्व कर दीजिए तो इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगर x equal to नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तो हमें इसका वैल्यू निकालना है। फ्रेंड अगर हम x के वैल्यू इसमें पुट करके सॉल्व करें तो समझ जाइए कि इसमें कितना टाइम लगेगा, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसका। लेकिन मैं उस मेथड से नहीं बताऊंगा जो आप सोच रहे हैं कि x की वैल्यू पुट करके सॉल्व करेंगे, तो ऐसा मैं करने नहीं जा रहा हूँ। आप देखिए इसका टेक्निक क्या है। इसको मैं लिख सकता हूँ इसको, अच्छा ये बताइए दोनों में कॉमन आप देख रहे हैं, क्या कॉमन आएगा, x, x common ले लीजिए, x में कॉमन ले लेता हूँ, राइट। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा four x square minus one, right ना। अच्छा इसमें क्या कॉमन आएगा, इस दोनों में थ्री कॉमन आएगा तो थ्री को बाहर निकाल लेते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स प्लस वन, और यहाँ पर चूंकि आपने थ्री को तो बाहर निकाल लिया है, यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स माइनस वन।
Equal to x four x square minus one, और यह फार्मूला पर आ गया। किस फार्मूला पर देखिए तो a plus b a minus b. So a plus b a minus b का फार्मूला आप जानते हैं, a plus b a minus b का फार्मूला होता है a square minus b square. So a के प्लेस पर क्या है two x, so two x का स्क्वायर यानी फोर एक्स स्क्वायर, बीच में माइनस बी, बी के प्लेस पर क्या है वन, तो वन का स्क्वायर यानी वन, ये दोनों term cancel, right. So x का वैल्यू कितना है nine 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 upon three, divide कर दीजिए तो इसका आंसर आएगा तैंतीस सौ तैंतीस। कंप्लीट सोल्यूशन इसका भी हो गया, है ना आसान। अब मैं इस प्रॉब्लम की ओर चलता हूँ, इसको सॉल्व करने में भी टाइम लगेगा, तो मैं क्या करता हूँ इसको ए मान लेता हूँ, जीरो पॉइंट नाइन एट को मैं ए मान लेता हूँ, राइट ना, और जीरो पॉइंट जीरो टू को मैं बी मान लेता हूँ। तो आप ध्यान दीजिए जब आप दोनों को ऐड करेंगे तो वन आ जाएगा, आएगा ना, अंठानवे पैसा और दो पैसा मिलकर एक रुपया। अब इसका वैल्यू निकालना चाहते हैं, चूंकि आपने इसको ए माना है तो इसको लिखूंगा मैं ए क्यू प्लस, इसको मा, आपने माना है बी तो इसको लिखूंगा b cube plus three multiply इसको ए तो ए, इसको बी माने हैं तो बी। अच्छा एक काम कर सकते हैं, अपना मन से वन तो लिख ही सकते हैं क्योंकि ताकि इस पर कोई इफेक्ट ना पड़े। थ्री ए बी को वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यही टर्म आएगा। लास्ट में है minus one equal to a cube plus b cube plus three a b, और वन इक्वल टू क्या है, one equal to a plus b है। सो वन के जगह पर मैं रख देता हूँ ए प्लस बी और माइनस वन। तो बता दीजिए यहाँ से यहाँ तक का फार्मूला आप जानते होंगे, किसका फार्मूला होता है, ए प्लस बी का होल क्यू का formula, a cube plus b cube plus three a b a plus b अब minus one equal to a plus b का वैल्यू वन, सो वन पर पावर थ्री और माइनस वन, तो आप जानते हैं वन पर पावर थ्री वन आएगा और minus one, one minus one zero, इसका सोल्यूशन हो गया जीरो। क्लियर। नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर, अगर ए का क्यूब रूट का वैल्यू दिया हुआ है कितना, 26 का क्यूब रूट, 7 का क्यूब रूट एंड 63 का क्यूब रूट, यही नहीं दिया हुआ, यानी यहाँ पर दिया हुआ है ए पर power one by three equal to twenty six पर पावर वन बाई थ्री। इसको मैं इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, आप जानते होंगे। इसको मैं लिख सकता हूँ सेवन पर पावर वन बाई थ्री और इसको मैं लिख सकता हूँ सिक्सटी थ्री पर power one by three, implies a पर power one by three equal to. अब देखिए 26 का क्यूब रूट तो होता नहीं है, ये तो जानते हैं, तो इसके अराउंड खोजिए, इसके नज़दीकी कौन सा ऐसा नंबर है जिसका क्यूब रूट निकल जाएगा, वह 27 होगा, और 27 का क्यूब रूट कितना आएगा, 3। तो जब 27 का क्यूब रूट 3 आता है, यहाँ पर 26 है, इसका मतलब है कि इसका जो वैल्यू होगा 3 से थोड़ा कम होगा, यानी इसका वैल्यू होगा क्या, लेस देन थ्री प्लस। अब यहाँ पर देखिए सेवन का क्यूब रूट तो होता नहीं है, क्यूब रूट किसका होता है, एट का क्यूब रूट होता है टू, लेकिन यहाँ पर सेवन है तो सेवन का जो क्यूब रूट होगा टू से कम होगा, क्योंकि एट का क्यूब रूट होता है टू, लेकिन यहाँ पर सेवन है, इसका वैल्यू होगा less than two plus. Sixty three का क्यूब रूट नहीं होता है, क्यूब रूट किसका होता है सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का क्यूब रूट आप जानते हैं क्यों, क्योंकि सिक्सटी फोर को लिख सकते हैं फोर पर पावर थ्री, अब power one by three cancel यानी फोर, यानी सिक्सटी फोर का क्यूब रूट होगा फोर, लेकिन यहाँ सिक्सटी थ्री है इसलिए इसका क्यूब रूट फोर से कम होगा, यानी less than, less than four. Implies a पर power one by three less than, सब में लेस देन है, लेस देन है, लेस देन है, सबको ऐड कर दीजिए, three plus two five, five plus four nine, कितना लेस देन नाइन। हम दोनों साइड क्यूब कर देते हैं, क्योंकि ऑप्शन में ए है, ऑप्शन में ए पर पावर थ्री तो है नहीं, वन बाई थ्री तो है नहीं, तो मैं दोनों साइड क्यूबिंग कर देता हूँ, क्यूबिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड क्यूब करने पर नाइन्टी पावर थ्री, तो ये three three cancel, so a less than nine पर पावर थ्री का वैल्यू होता है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। सो देख लीजिए ऑप्शन क्या है, a less than seven hundred twenty nine, यानी इसका ऑप्शन बी होगा। फ्रेंड यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूल-, भूलेंगे, साथ ही साथ नोटिफिकेशन आइकन पर प्रेस कीजिएगा। फिर मिलता हूँ नए वीडियो के साथ। जय हिंद।